हेलो डियर स्टूडेंट आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं हमारे योटूब चैनल में तो डियर स्टूडेंट आज हम पढ़ाने वाले हैं क्लासात का जो है हिंदी है ठीक है क्लासात का हिंदी है बचपन के दिन चैप्टर आठ है बचपन के दिन इसका जो भी प्रशन अभियास रहेगा तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं तो चलिए इसका जो प्रशन देख लेते हैं यह प्रशन कर रहा है पाठ से पुझ रहा है ठीक है पहला है सही तो राष्ट्रिय एपी जे अबदुल कलाम का जन्म जो हुआ था बिहार में उडिसा में तमिलांडू में करनाटेक में तो यह जो सही हो जाएगा तमिलांडू में ठीक है गौन अमर जो है सही हो जाएगा बौकर है रामानंद के पिता थे सरकारी सेवक मंदिर के पुझार खिसान ब्यवसाई तो जो है यह सही हो जाएगा मंदर के पुजार यनी की खोनमर सही हो जाएगा सो नमर में का रहा है अबदुल कलम के बच्पन के कितने पक्के मित्र थे दो मित्र थे तीन, चार, पाज तो आपको सही मारना है इसमें ठीक लगाना है तीन एपी जे अब्दुल कलाम के बच्पन के जो है तीन मित्र थे वो भी पक्के मित्र थे यदि आप जो है पड़े होंगे इस जो है कहानी को तो आपको पता चलिएगा उनके बच्पन के तीन नहीं तीन जो है पक्के मित्र थे यनिके सच्चे और पक्के मित्र थे तो चलि सिख्छा ग्रहन करने में किन किन कठिनायों का सामना करना पड़ा तो इसका उतर है देखियें यहाँ पे यह वाला उतर है ठीक है दूसरा का ए पिजि अब्दुल कलाम साहब को जिन जिन कठिनायों का सामना करना पड़ा उसमें सेया तीन कठिनाया प्रमुक है वैसे तो उनकी पठाई करने में बहुत सारी चाथिनाया आया लेकिन हम ने तीन यहाँ पे लिखे है ठीक है पहला कठिनाया उनका आया आर्थिक कठिनाया दूसरा आया सम्मालजिक और समन्तायों संप्रदाइक ता तीसरा आया मुसल्मान लड़के के साथ एक हिंदु लड़के पास बैठ कर पढ़े या अच्छा नहीं लगता नए टीचर को ठीक है तो चलिए अब जो है तीसरा कोस्टन देख लेते हैं तीसरा कोस्टन कर रहा है रामानन्द के पिता ने दोनों दोस्तों के प्रति भेद भाव का बेवहार करने वाले सिक्छक से क्या कहा और ऐसा उन्होंने क्यों कहा तो चलिए इसका उतर देख लेते हैं इसका उतर जो है बहुत सिंपल सहा रामानंद के पीता ने दोनों दोस्तों के प्रती भेद भाव का ब्यवहार करने वाले सिच्छक से कहा उन्हें निर्दोस बच्चों के दिमाग में इस प्रकार की समाजिक और समान्ता यो संप्रदाइकता का बिस नहीं घोलना चाहिए ऐसा उन्होंने इसलिए कहा कि योगे सिच्छक बच्चों में भेद भाव उत्पन नहीं करते सिच्छक को जाती धर्म संप्रदाई गरीब अमीर उच नीच आदी भेद भाव से सदे अलग रहना चाहिए ठीक है तो ये रहा उसके बाद से जो है इसमें का पूछ रहा है पाठ से आगे पहला है डाक्टर अबदूल कलाम के बिज्ञान सिच्छक की पतनी की सोच में क्या परिवर्तन हुआ इस परिवर्तन के कारण क्या कारण रहे होंगे तो यदि आपको चाहिए था हम अगले वीडियो में ला देंगी इतना जो है ब्लाकर पूछ रहे हैं गति वीदी यह सब जो है सारी जनकरी अगले वीडियो में मिल जाएगा ठीक है तो चलिए फिर मिलता है अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए हमारे से जूड़ रहे थेंक यू फर वाचिंग माई वीडियो